Hello Friends, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में मैं आपके साथ ऐसी ट्रिक शेयर करूंगी जिसे इस ट्रिक का यूज़ करके आप एक नहीं हज़ारों आइटम बना सकते हो, बहुत ही डिफरेंट डिफरेंट, और अपने हज़ारों बचा सकते हो। आप इसको किसी भी तरीके से यूज़ करोगे, चाहे सर्दियाँ आ जाए या फिर गर्मियों में किसी भी सीज़न में इसको यूज़ कर सकते हो। यहाँ तक कि फेस्टिवल आ रहे हैं लाइन से, देखिए आप उसमें भी इसको यूज़ कर सकते हो। आपको करना सिर्फ इतना है, आपके पास जो भी ब्राइट कपड़े रखे हो ना, आप उसको ले लीजिए। देखिए जो अनस्टिच सूट आते हैं ना, सूट मटेरियल जो भी आते हैं अनस्टिच्ड रहते हैं, ज़्यादातर उसमें बॉटम में चिकना कपड़ा रहता है, सैटून का जो बॉटम में दिया रहता है, अगर वो बचा हुआ हो तो वो भी चलेगा। कपड़ा शनील का हो तो और अच्छी बात है। जितने भी कपड़े आपके पास ब्राइट हो उसको इकट्ठा कर लीजिए, क्योंकि उसी पे ही बनने पे ये चार चांद लग जाएंगे। तो मैं यहाँ पे पिंक वाले फैब्रिक को यूज़ करूँगी। कपड़ा शनील का है, इसका बहुत सॉफ्ट है और इसके बनने पे ना और भी खूबसूरत लगेगा। डार्क कलर हो तो और भी अच्छी बात है। तो मैं इसको यूज़ करूँगी। इसको बस आप डबल फोल्ड कर लीजिए। तो लंबाई चौड़ाई आप अपने अकॉर्डिंग भी रख सकते हो। तो देखिए मैं बैग वगैरह बनाती रहती हूँ, तो मेरे पास फोम शीट है। मैं अगर आपके पास फोम शीट नहीं है तो मैं उसका भी ऑप्शन दे दूँगी आपको। तो बीच से ऐसे फोल्ड करना है। फोल्ड करने से पहले हम यहाँ पे रख लेंगे फोम शीट और सबको अच्छे से सेट कर लेंगे हाथों से, कहीं भी कोई रिंकल नहीं आना चाहिए। अगर आपके पास फोम शीट नहीं है तो इस तरह की बेडशीट तो कॉमन सी बात है, सबके पास होती है। बिल्कुल फोम जैसी विंटर्स में हम बेडशीट तरह यूज़ करते हैं, पुरानी होती है तो कुछ ना कुछ काट फाड़ के इसका भी बना ही लेते हैं। तो आप ये ले लीजिए। अगर ये नहीं है तो कोई भी पुरानी वुलन शॉल भी चलेगी, जिसके रोएँ वगैरह निकल गए हो, कोई काम की ना हो तो आप वो भी लगा सकते हो बीच में। तो देखिए सिंपली हमने फॉर्म को इंसर्ट कर लिया है बीच में। अब सब हाथों से सेट कर लेंगे ताकि कोई रिंकल्स ना हो। चारों तरफ पिन लगा लेंगे। एक साइड फोल्ड है, पहले एक साइड हम स्टिच कर लेंगे, रिंकल फ्री कर लेंगे, इसके बाद दोनों साइड से स्टिच कर लेंगे। टोटल हमें तीन साइड केवल सिलाई लगानी है, एक साइड हमारा फोल्ड है। सिलाई लग चुकी है, जितना भी एक्स्ट्रा है उसे कट कर लेंगे। तो मैंने सारा कट कर लिया है, पिन को भी रिमूव कर लिया है। अब हम कुछ पैटर्न बनाएंगे। तो पैटर्न बनाने से पहले ना एक से डेढ़ इंच का आप गैप ले लीजिए चारों तरफ से, क्योंकि हमारा बॉर्डर भी लगना है। अब आपके मन में जो भी डिज़ाइन आ रही हो, कुछ भी पैटर्न हो, कुछ भी इजी सा टेढ़ा मेढ़ा जिगजैग लाइन कुछ भी बनाना हो, आप उसको बना लीजिए। तो मैं यहाँ पे सिंपल सा फ्लावर बना रही हूँ, बिल्कुल बेसिक सा कि कोई भी बना ले। बना फ्लावर रही हूँ, पर मैंने डिज़ाइन कुछ और ही बनाई, क्योंकि बाद में मुझे लगा कि बहुत ज़्यादा हौच पौच हो जाएगा। तो सिंपल सा आप देख सकते हो, आप ये भी बना सकते हो, आपकी मर्ज़ी है। तो अगर आप बेल बनाना चाह रहे हो, थोड़ा सा मैं उसका आइडिया दे दे रही हूँ कि आप इस तरीके से भी बना सकते हो। बहुत सिंपल पैटर्न है, आप ऐसे बनाओगे तो और भी खूबसूरत लगेगा। पर मैं ये बना चुकी थी, मुझे बाद में याद आया। मैंने ऐसी एक बेबी ब्लैंकेट बनाया था जो कि बहुत खूबसूरत लगा था और सबको बहुत पसंद आया था, तो इसीलिए मैंने डिज़ाइन को चेंज कर दिया कि कुछ दूसरा बना लेती हूँ। तो मैं थोड़ा सा यहाँ पर आइडिया दे रही हूँ कि आप चाहो तो इस तरीके से बेल बना सकते हो, ये ना और भी ज़्यादा खूबसूरत लगता है बनने के बाद।
ये टफ लग रहा है तो इसके अलावा आप कोई भी सिंपल पैटर्न बना सकते हो। यहाँ पर मैंने लिया है गोटा पट्टी लेस, तो मुझे ना पर्सनली ये बहुत पसंद है। गोटा पट्टी लेस इसलिए पसंद है क्योंकि बहुत सस्ती पड़ती है और बहुत सारी आ जाती है। एक लेस मुझे ये पसंद है और कुछ क्राफ्ट करना हो तो मुझे साटन की रिबन जो पतली वाली आती है वो बहुत पसंद है। इससे क्या है, बहुत ईजिली हमारा सारा काम हो जाता है बहुत ही रीज़नेबल प्राइस में। तो देखिए बॉबिन केस में मैं इसको भर रही हूँ। करना क्या है, देखिए आप ना इसको थोड़ा सा टाइट भरिएगा, ये हल्का सा ना स्लिप होता है क्योंकि चिकनी लेस होती है। और इस तरीके से देखिए थोड़ा सा टिप्स दे दे रही हूँ, इस तरीके से बस आपको टाइटली पकड़ना है और दूसरे हाथ से ऐसे राउंड राउंड करते जाना है, तो ये ईजिली भर जाएगा, नहीं तो आपको बहुत दिक्कत आएगी। बार बार ये लूज़ हो जाता है और बार बार फंसता नहीं है इसमें। देखिए ईजिली हमारा ये पूरा फिल हो चुका है। अब हमें लेना है बॉबिन केस और इसके स्क्रू को हल्का सा लूज़ कर लेंगे, बिल्कुल हल्का सा, ताकि जो ये गोटा पट्टी लेस है ना ये ईजिली बाहर निकल जाए इसके, क्योंकि हल्की सी मोटी होती है, धागा तो ईजिली चला जाता है बाहर। ये देखिए, तो बॉबिन केस में हमें भरनी है गोटा पट्टी और धागे को सेम रखना है, सेम कलर का, जिसका भी आप जो भी बना रहे हो। पिंक कलर का ही मैंने थ्रेड लिया है। अब आपको ध्यान इतना रखना है, आप जो भी एम्ब्रॉयडरी बनाओगे ना, सीधी साइड नीचे की तरफ है। देखिए जो मैंने एम्ब्रॉयडरी बनाई है ना, ये उल्टी साइड है ऊपर की तरफ।
तो मैंने सेम फैब्रिक का यूज़ किया है तो इतना कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ रहा है। अगर आप दोनों फैब्रिक अलग अलग लेना तो फिर सीधी साइड जो है नीचे की तरफ। देखिए जो हमारी एम्ब्रॉयडरी आ रही है और ये इतना खूबसूरत लगता है पैटर्न बनने के बाद कि मैं क्या ही बताऊँ। और सिलाई वैसे भी आपको लगानी है, सबसे अच्छी बात है ना, आपको सुई धागा लेकर हाथ से एम्ब्रॉयडरी नहीं करनी पड़ती है। मशीन से जैसे आप सिलाई लगाते हो, सिंपल सिलाई मशीन होगी तो भी आपका ईज़िली ये पूरी पूरी एम्ब्रॉयडरी आ जाएगी। तो जो पैटर्न आप देख रहे हो मैंने चौक से ड्रॉ किया था, मैंने बिल्कुल चेंज कर दिया। कोई भी रीज़न हो, आपको फ्लावर बनाने नहीं आते हैं, कोई बेल नहीं आती, कोई डिज़ाइन नहीं आती, तो जो मैंने फाइनल बनाकर तैयार किया है ना वो इतना सिंपल है कि बच्चा भी बना ले, बहुत ईजी है, तो आप उसको भी बना सकते हो।
तो सिंपल सिलाई लगा के मैंने पहले एक बॉर्डर जैसा कर दिया है और इसको छूने के बाद क्या ही फील हो रहा है मैं क्या ही बताऊँ। कपड़ा है शनील का, ऊपर से है फॉर्म, तो और चार चांद लग चुके हैं और बहुत ही खूबसूरत सा हमारा ये क्विल्ट बन के रेडी हो रहा है। जिगजैग देखिए पैटर्न बना लिया है मैंने। अब इसके आगे कंटिन्यू कर दूंगी क्योंकि बॉबिन में जो है हमारा ये गोटा पट्टी लेस ख़त्म हो चुकी थी। फिर मैंने आगे फिल कर लिया और फिर कंटिन्यू कर दिया। तो पूरे पे ही इस तरीके से जिगजैग पैटर्न बना लेना है। जैसे आप सिलाई लगाते हो बस वैसे ही बनाना है और आराम से ये आपका बनता चला जाएगा। अब इसके सेंटर पे हम बनाएंगे बिल्कुल सिंपल सा फ्लावर और इसको ना कोई भी बना ले, बहुत सिंपल है। अगर आप फ्लावर नहीं बनाना चाहते हो तो आप यहाँ पे स्वास्तिक का सिंबल बना सकते हो, हैप्पी दिवाली लिख सकते हो, शुभ दीपावली लिख सकते हो, दिए की इमेज बना सकते हो, यहाँ तक कि किसी को गिफ्ट देना चाहते हो तो उसका नाम लिख सकते हो। और मैं अपनी पर्सनल बात बताऊँ तो मैंने यहाँ पे छोटा सा बेबी ब्लैंकेट बनाया था, छोटा क्या इसी साइज़ में बनाया था जो मैंने गिफ्ट किया है, और उसका नाम लिख दीजिए आप। छठी वगैरह में जाते हो तो गिफ्ट के तरीके आप दे सकते हो बना के। कोई न्यू बॉर्न है आपके फैमिली फ्रेंड्स में आने वाला है उसके लिए बना लीजिए, बहुत जल्दी बन जाता है, खूबसूरत लगता है। और यकीन मानिए जो भी देखता है ना वो एक बार तारीफ़ ज़रूर करेगा कि रेडीमेड, बिल्कुल रेडीमेड वाला लुक आता है और बहुत खूबसूरत लगता है। और आपने खुद से कस्टमाइज़ किया है किसी के लिए तो बात ही कुछ और है।
तो इस तरीके से आप ना कुछ भी पैटर्न बना सकते हो अपनी मर्ज़ी के अकॉर्डिंग। तो देखिए यहाँ पर हमारी एम्ब्रॉयडरी बिल्कुल कंप्लीट हो चुकी है। जो भी एक्स्ट्रा है ये लेस इसे कट कर देंगे, धागे वगैरह कट कर लीजिए, सारा फिनिश कर लीजिए। तो देखिए बैक साइड में हम जो रेडीमेड क्विल्ट यूज़ करते हैं ना, क्विल्ट जो ब्लैंकेट मोटे मोटे कंफर्ट वगैरह यूज़ करते हैं घरों में सर्दियों में, वो इसी तरीके से पीछे से पैटर्न होता है उभरा उभरा, और ये बहुत खूबसूरत लगता है बनने के बाद। तो मैं मेरा कहने का यही मतलब था, इससे आप एक नहीं बहुत सारी चीज़ें बना सकते हो। मैं बताती हूँ आगे। सेंटर में कुछ और क्रिएटिविटी करेंगे, आपको राउंड में इस तरीके से एम्ब्रॉयडरी नहीं करनी है, आप इस तरीके से। और मेरे पास ना इतनी ही लेस बची हुई थी, इससे ज़्यादा लेस मेरे पास है ही नहीं, वरना मैं किनारे पे लगा लेती, तो सिर्फ सेंटर में लगा लेंगे। तो आप अगर बड़े साइज़ में बना रहे हो तो खूब सारे फ्लावर बना लीजिए, मतलब पाँच से छः तो बना ही लीजिए, और सेंटर में इस तरीके से लेस को कट करके पैच बना लीजिए। बहुत खूबसूरत यूनिक सा डिज़ाइन लगता है और यकीन माने बड़े साइज़ में बनाना कोई रॉकेट साइंस नहीं, बहुत ईजी तरीके से बन जाता है। कुछ भी लगाना ही नहीं है, सिर्फ फोम बीच में इंसर्ट करना है, बाकी पीस तो आपको शॉप से ही लेके आना है। ये मेरे पास साड़ी की लेस रखी हुई है, जिससे ग्रीन वाला पार्ट को मैं रिमूव कर रही हूँ क्योंकि इससे बिल्कुल मैच नहीं हो रहा है। तो लेस को ऊपर से फोल्ड कर लेंगे और लेस के बिल्कुल सेंटर से हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे। गोल्डन वाला जो आप पट्टी देख रहे हो मैंने एम्ब्रॉयडरी की तरफ ही करा है, ऊपर टॉप पे ही, क्योंकि गोल्डन गोल्डन मैच कर रहा है और ये बॉर्डर के तरीके भी लगेगा। तो ऊपर से ऐसे फोल्ड कर लेंगे और पूरे पर सिलाई लगा लेंगे। इससे क्या होगा, हमारा जो बॉर्डर है ऊपर से और नीचे से दोनों साइड से एक बराबर लगता जाएगा। तो जब आप स्टिच करना स्टार्ट करोगे ना तो आपको अंदाज़ा मिलता जाएगा कि हमारा कपड़ा नीचे वाला कहाँ तक जा रहा है, अगर आप कपड़े की पट्टी लगा रहे हो या लेस की। तो इस तरीके से आपकी एम्ब्रॉयडरी जो है कंप्लीट हो जाएगी पूरी बॉर्डर के साथ। अब देखते हैं इसके कॉर्नर कैसे बनाना है। तो मशीन से मैंने निकाल लिया है। अब देखिए लेस को हमें जैसे मैं पूरा लगाते आई हूँ उसी तरीके से ही सेंटर से ही फोल्ड करना है। जो एक्स्ट्रा होगा वो हमारा तिरछे में फोल्ड हो जाएगा, जिससे वो कॉर्नर के तरीके बन जाएगा। देखिए लेस का सेंटर पार्ट और जो ये पूरा क्विल्ट है इसके जो बॉर्डर वाला पार्ट है इसको इससे अटैच कर लेंगे। जितना अंदर की तरफ फोल्ड है उतना ही पीछे की तरफ फोल्ड है, मतलब ऊपर और नीचे से। जो एक्स्ट्रा फोल्ड होकर तिरछे में ये आ रहा है, यहाँ पे मैंने मशीन चला ली, पक्का कर लिया। ऐसे ही हमारा कॉर्नर बन जाता है। तो कॉर्नर बनाने में कोई टफ नहीं है, बहुत इजी है इसको बनाना। जैसे आप स्ट्रेट पट्टी लगा रहे हो आप वैसे लगाते आइए, जितना एक्स्ट्रा बचेगा वो हमारी तिरछी प्लेट जैसी पड़ जाएगी, वही हमारा कॉर्नर बन जाएगा। देखिए अब यहाँ से देख लेते हैं कैसे फिनिश करना है। निडल को मैंने होल्ड कर लिया है। अब देखिए जो एक्स्ट्रा बच रहा है ना इसी में हल्की तिरछी प्लेट डाल लेते हैं, इसी को कॉर्नर बोलते हैं। यहाँ से मशीन चला लीजिए, तिरछे में चला के ऐसे पक्का कर लेते हैं। अब एक्स्ट्रा कट कर लेंगे और लेस को ना ओवरलैप करा देंगे, ऐसे फोल्ड करेंगे ताकि फिनिशिंग आ जाए। नीचे से और ऊपर से बराबर से ऐसे फोल्ड करेंगे और पूरे पर मशीन चला लेंगे। अब यहीं से हमें मशीन को उतार लेना है ताकि जो इसका ये एंड पार्ट है ये भी इसी में ज्वाइन हो जाए। देखिए फिनिशिंग से हमारा बॉर्डर बन चुका है और पूरा क्विल्ट हमारा रेडी हो चुका है।
तो ये आप क्या क्या इसके बना सकते हो, देखिए बहुत सारे आइडियाज़ आपको मिल गए होंगे। सबसे पहला जो होम डेकोर होता है वो है कुशन। घर की पूरी खूबसूरती चेंज हो जाती है। तो आप ना इससे कुशन बना सकते हो, आप इससे राउंड पिलो बना सकते हो, सिंपल पिलो बना सकते हो, बेडशीट बना सकते हो, टेबल मैट बना सकते हो, यहाँ तक कि बेबी को गिफ्ट दे सकते हो, बेबी क्विल्ट बना सकते हो, यहाँ तक कि अपने लिए भी ऐसा क्विल्ट रेडी कर सकते हो। बहुत खूबसूरत लगते हैं, यूनिक सा पैटर्न। यहाँ तक कि एक चीज़ मैं और बता दूँ, अगर आपके घर में पुराने कर्टन हैं, प्लेन पड़े हैं और उसमें कुछ जान डालना चाहते हो ना, इस तरीके की एम्ब्रॉयडरी कर लीजिए, बहुत खूबसूरत पैटर्न लगेगा और कहीं भी नहीं मिलता। देखिए इतना सॉफ्ट है ये कि मैं क्या ही बताऊँ। कपड़ा शनील का, ऊपर से इसमें डल गई है फॉर्म, तो और भी चार चांद लग चुके हैं और ये बहुत खूबसूरत लग रहा है। थिकनेस काफ़ी अच्छी बनी है। तो अगर कोई भी न्यूबॉर्न आपके फैमिली फ्रेंड्स में आने वाले हैं तो आप कोई भी कस्टमाइज ब्लैंकेट बनाकर दे सकते हो, उनका नाम लिख सकते हो, वेलकम टू होम लिख सकते हो, वेलकम टू आवर फैमिली लिख सकते हो और बहुत खूबसूरत लगेगा ये पैटर्न। बच्चे का नाम लिख सकते हो। तो बहुत सारी चीज़ें बन जाएंगी एक यूनिक आइडिया से। तो इस एक आइडिया से आप आने वाले फेस्टिवल में ही नहीं, आप आने वाले विंटर्स में भी बहुत चीज़ें बना सकते हो। आई होप मेरा आज का वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आ जाए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जल्दी मिलते हैं एक और यूज़फुल वीडियो के साथ। Thank you.